नमस्कार, स्वागत है आपका bhu world में। मैं हूं कुंदन कुमार और आप हमारे साथ जुड़ चुके हैं डेली CRURENT AFFAIRS bulletin में। आज है सत्ताईस नवंबर और सत्ताईस नवंबर से दस महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है और साथ ही आपके सामान्य जानकारी के लिए महत्वपूर्ण है, वो लेकर हम आप लोगों के बीच उपस्थित हो चुके हैं। तो आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, किस देश में मौजूद फ्लोटिंग स्कूल प्रोजेक्ट को आगा खां आर्किटेक्चर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यह है बांग्लादेश। इसका जवाब होगा बांग्लादेश। बांग्लादेश जो है पहले पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था और बाद में पूर्वी पाकिस्तान से कटकर बांग्लादेश के रूप में स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में अस्तित्व में आया। और हमारा दूसरा क्वेश्चन है, किस राज्य में मौजूद गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान को टाइगर रिजर्व बनाए जाने की घोषणा की गई है? तो ये है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ के बारे में आप जानते होंगे कि इसकी राजधानी जो है वो है रायपुर और इसके जो अभी मुख्यमंत्री है वो है भूपेश बघेल। इससे पहले छत्तीसगढ़ में तीन टाइगर रिजर्व थे, अब गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व लेकर कुल चार टाइगर रिजर्व छत्तीसगढ़ में हो गए हैं। तो हम बात करेंगे इससे पहले तीन कौन कौन थे। तो तीन जो थे उनका नाम है अचानक कमार अचानक कमार टाइगर रिजर्व, उसके बाद दूसरा है उदंती सीता नदी टाइगर रिजर्व और तीसरा जो है वह इंद्रावती टाइगर रिजर्व है। आपसे परीक्षा में इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंद्रावती टाइगर रिजर्व भारत के किस राज्य में स्थित है? तो वो है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में कुल कितने टाइगर रिजर्व हैं? तो कुल चार है। आप इसको नोट्स बुक में लिख लेंगे और आप इसको याद भी कर लेंगे। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? तो जिस दिन संविधान दिवस मनाया जाता है उसी दिन राष्ट्रीय दुग्ध दिवस भी मनाया जाता है। तो संविधान दिवस कब मनाया जाता है, इसे पिछले वाले वीडियो में हम आपको बताए थे। संविधान दिवस मनाया जाता है प्रत्येक साल छब्बीस नवंबर को। और दुग्ध दिवस भी कब मनाया जाता है? प्रत्येक साल छब्बीस नवंबर को ही मनाया जाता है। और यह जो है डॉक्टर वर्गीस कुरियन के जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है। अब ये डॉक्टर वर्गीस कुरियन कौन है? तो डॉक्टर वर्गीस कुरियन जो है वो श्वेत क्रांति के प्रणेता थे। अब ये श्वेत क्रांति क्या है? तो श्वेत क्रांति तो जो है वह दुग्ध उत्पादन से संबंधित है और वर्गीस कुरियन उसी के प्रणेता थे। वर्गीस कुरियन को मिल्कमैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। अब यहाँ से एक और प्रश्न हम निकालेंगे कि राष्ट्रीय दुग्ध दिवस पहली बार कब मनाया गया था? तो यह पहली बार मनाया गया था साल दो हज़ार चौदह ईस्वी में, और किसके द्वारा मनाया गया था? कभी कभी यह ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, और अगर नहीं आएगा फिर भी आप सामान्य जानकारी के लिए इस बात को जान जाइए कि भारतीय डेयरी एसोसिएशन के द्वारा साल दो हज़ार चौदह में पहली बार राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया गया था। तब से प्रत्येक साल छब्बीस नवंबर को ही राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया जाता है। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने जी इंटरटेनमेंट के चेयरमैन के पद से इस्तीफा दे दिया है? तो इनका नाम है सुभाष चंद्रा। सुभाष चंद्रा के बारे में आप लोग जानते होंगे, हरियाणा से राज्यसभा के सांसद है बीजेपी से, और जी न्यूज जो है वो इन्हीं के जी इंटरटेनमेंट का एक हिस्सा है। अगला क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य की पंचायतों में दिव्यांगों के लिए आरक्षण का प्रावधान करने का निर्णय लिया है? तो यह राज्य कौन सा है? यह राज्य है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ से आज हम दो, दो प्रश्न आपके लिए लेकर आए हैं। पहला जो था वो ऊपर है दो नंबर और दूसरा है पांच नंबर। अब छत्तीसगढ़ में पंचायत चुनाव में दिव्यांगों के आरक्षण की बात चल रही है, और एक और चीज हम आपको बता देते हैं कि छत्तीसगढ़ में दिव्यांगों की कुल जनसंख्या जो है वह कुल जनसंख्या का छह प्रतिशत है। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने संयुक्त राष्ट्र की महासभा में किस देश के साइबर अपराध संबंधी प्रस्ताव का समर्थन किया है? तो यह है रसिया। रसिया ने महासभा में साइबर अपराध संबंधी प्रस्ताव लाया था जिसका समर्थन भारत ने किया है। अब साइबर अपराध से एक क्वेश्चन और हम आपको बता रहे हैं कि हाल ही में हम आपको बताए थे कि वह कौन सा देश है जहां इंटरनेट का दुरुपयोग सबसे ज्यादा होता है, तो वह है चाइना। और जब साइबर अपराध की बात होती है तो इसमें बहुत सारे तथ्य हैं जिसके बारे में अगर हमको समय मिला तो हम अच्छे से आपको साइबर अपराध के बारे में बता देंगे, जिसमें साइबर ट्रोलिंग होती है, उसके बाद साइबर बुलिंग एक शब्द आता है, बहुत सारा तथ्य इससे संबंधित है जिसकी चर्चा फिर हम कभी आपसे करेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा है, women's athletics of the year दो हज़ार उन्नीस के लिए किसे चुना गया है? तो ये जिस जिस खिलाड़ी को चुना गया है वह उस खिलाड़ी का संबंध अमेरिका से है। उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है दलीला मोहम्मद। दलीला मोहम्मद है ये। और इनके बारे में हम आपको बता दें कि हाल ही में दोहा में विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन किया जा रहा था जिसमें इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। अब अगला क्वेश्चन हमारा है, men's athletics of the year दो हज़ार उन्नीस के लिए किसे चुना गया है? तो जिसे चुना गया है उसका नाम है इलियुड किपचोगे।
इलियूड किपचोगे इसका नाम है। अब जो है हम आपको बताएंगे कि women's women's athletics of the year और men's athletics of the year का जो चुनाव होता है वह कैसे होता है। यह अपने आप में खास है, इसलिए हम इसकी चर्चा आपसे करने जा रहे हैं। चौबीस नवंबर को क्या हुआ कि वर्ल्ड एथलेटिक्स फेडरेशन ने इन दोनों पुरस्कारों की घोषणा की। तो चयन कैसे हुआ? तो यह इसका जो चयन है वह वोटिंग सिस्टम से हुआ, जिसमें पचास प्रतिशत वोट खिलाड़ियों ने डाले, पच्चीस प्रतिशत वोट जो है वह जर्नलिस्टों का था और पच्चीस प्रतिशत वोट आम जनता का था। और इस तरीके से चुनावी प्रक्रिया के द्वारा women's athletics of the year और men's athletics of the year का चुनाव किया गया। किसके द्वारा किया गया? तो वर्ल्ड एथलेटिक्स फेडरेशन के द्वारा किया गया। और इसकी घोषणा कब की गई? तो चौबीस नवंबर दो हज़ार उन्नीस को इसकी घोषणा की गई। अब अगला क्वेश्चन हमारा है, स्वास्थ्य मंत्रालय ने लोगों को स्वास्थ्यप्रद भोजन विकल्पों के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए किस अभियान की शुरुआत की? तो ईट राइट अभियान की शुरुआत की गई है। ईट राइट अभियान जो है इसका उद्देश्य क्या है? ईट राइट अभियान का उद्देश्य है कि सबको स्वास्थ्य जो स्वच्छ भोजन होता है वह उपलब्ध हो सके। अब हम बात करेंगे आज का जो हमारा अंतिम क्वेश्चन है उसकी। क्वेश्चन है, किस क्रिकेट अंपायर द्वारा लिखी गई पुस्तक फाइंडिंग the gaps का हाल ही में विमोचन किया गया है? तो अंपायर का नाम है साइमन टफेल। और साइमन टफेल किस देश के हैं? तो साइमन टफेल ऑस्ट्रेलिया के हैं। अब ये जो बुक लिखी गई है वह किस चीज पर आधारित है? तो फाइंडिंग the gaps जो बुक लिखी गई है वह दो हज़ार नौ ईस्वी में श्रीलंका की टीम ने पाकिस्तान का दौरा किया था, जिसमें साइमन टफेल जो है वह मैदानी अंपायर थे। और जन जिस साल दो हज़ार उन्नीस का जो मैच हो रहा था उस मैच में आतंकियों ने हमला किया था, जिसमें श्रीलंका के बहुत सारे खिलाड़ी घायल हो गए थे। अब बारी आती है आपसे रुखसत होने की, आपसे विदा लेने की। आपसे विदा ले उससे पहले प्रत्येक दिन जो आपसे तीन प्रश्न पूछे जाते हैं उसकी बारी आती है। तो आपसे हम तीन प्रश्न पूछे उससे पहले कल जो तीन प्रश्न आपसे पूछा गया था उसका जवाब दिए चले। कल आपसे क्वेश्चन पूछा गया था जी ट्वेंटी देशों की स्थापना कब हुई? तो जी ट्वेंटी देशों की स्थापना हुई है छब्बीस सितंबर दो हज़ार छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी को। आप सबों ने बहुत ही अच्छा जवाब दिया है। दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन था कि भारत में पहली बार संविधान दिवस कब मनाया गया? तो भारत में पहली बार संविधान दिवस मनाया गया छब्बीस नवंबर दो हज़ार पंद्रह ईस्वी को। और तीसरा क्वेश्चन आपसे था कि वैश्विक शांति सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो वैश्विक शांति सूचकांक Institute for Economics and Peace के द्वारा जारी किया जाता है। अब आज के प्रश्न की बारी है जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना अनिवार्य है। तो आज का क्वेश्चन आपके लिए है, आपको बताना है इंद्रावती टाइगर रिजर्व भारत के किस राज्य में अवस्थित है। दूसरा क्वेश्चन आपको बताना है कि हाल ही में जी इंटरटेनमेंट के चेयरमैन के पद से किन्होंने इस्तीफा दिया है। और तीसरा क्वेश्चन आपका है, तीसरा क्वेश्चन का आपको जवाब देना है कि मिल्कमैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है। दोस्तों, अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही जो भी प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं कमेंट बॉक्स में उसका जवाब जरूर दें। एक और सुझाव हम आपको देना चाहते हैं, हम प्रत्येक दिन आपसे दस प्रश्न पूछते हैं, उसके अलावा तीन क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है। आप नोट्स बुक में उन तीनों क्वेश्चन को लिखे, साथ ही उसका जवाब भी लिखे। इस तरीके से कुल मिलाकर एक दिन में आपके लिए तेरह क्वेश्चन हो जाते हैं और आप उस क्वेश्चन को नियमित रूप से पढ़ते रहें, क्योंकि हम नियमित तौर पर क्विज कॉन्टेस्ट का आयोजन करेंगे, जिससे हमको इस बात की जानकारी मिलेगी कि आप लोगों की दिशा, आप लोगों का मेहनत, आप लोग किस दिशा की ओर बढ़ रहे हैं और आप लोग जो नियमित रूप से पढ़ रहे हैं कि नहीं, इसकी भी जानकारी इस क्विज के माध्यम से हमको मिलती है। तो दोस्तों, कल फिर होगी मुलाकात, तब तक खूब मन लगाकर पढ़िए। धन्यवाद।